बच्चों को धन से ज्यादा धर्म की शिक्षा दे चिन्मयानंद बापू। श्री राधे श्याम सेवा संस्थान में चल रही श्री राम कथा के चतुर्थ दिवस में कथा को आगे बढ़ते हुए बापूजी ने कहा कि राम जन्म के बाद कई महीनों तक उत्सव श्री धाम अयोध्या जी में होता रहा। उसके पश्चात भगवान का नामकरण हुआ और गुरुदेव वशिष्ठ के द्वारा चारों बच्चों का नामकरण संस्कार हुआ। बापूजी ने कथा के माध्यम से कहा कि हम अपने बच्चों के नाम ऐसे रखें जिसको लेकर हमें किसी संत महापुरुष या भगवान की याद आए। आजकल के इंग्लिश नाम का बापूजी ने व्यासपीठ से विरोध किया और कहा कि हमें अपने बच्चों का नाम किसी भी ऋषि महात्मा या भगवान के नाम से रखना चाहिए। बाद में भगवान विद्या अध्ययन करने के लिए गुरुदेव के यहाँ पहुंचे। बापूजी ने कहा कि हमें भी अपने बच्चों को गुरुदेव की शरण में शिक्षा के लिए भेजना चाहिए। उन्होंने कहा कि घड़े को चाहिए कि वह नदी के पास जाए, नदी कभी घड़े के पास नहीं आती और कहा कि पढ़ लिख कर बच्चों में संस्कार कितने हैं इस पर भी प्रत्येक माँ बाप को ध्यान देना पड़ेगा। बापूजी ने सनातन धर्म के 16 संस्कारों की बात बताते हुए कहा कि पहले के जीवन में जन्म से लेकर मृत्यु तक मनुष्य के जीवन में 16 संस्कार होते थे, लेकिन आज की व्यस्ततम जीवन में दो ही संस्कार शेष हैं। एक तो विवाह संस्कार और दूसरा अंतिम संस्कार। बापूजी ने कहा कि प्रत्येक माँ बाप को चाहिए कि अपने बच्चों को संस्कारवान बनाएं, जिससे समाज और राष्ट्र की उन्नति हो। कल कथा के माध्यम से प्रभु राम और माता सीता के विवाह उत्सव की कथा का रसपान कराया जाएगा। इस अवसर पर विशिष्ट अतिथि श्री नग नारायण पांडे, अंतर्राष्ट्रीय कथा प्रवक्ता परम श्रद्धेय मनोज मोहन शास्त्री महाराज, संतों के लाडले आर एन द्विवेदी, राजू भैया, राष्ट्रीय प्रवक्ता उमा शक्तिपीठ श्री धाम वृंदावन, सुरेश गर्ग उर्फ पप्पू भैया, तेजराम बंसल, अमित गोयल, यशपाल, एसपीएन टमाटर, मुकेश मंगल, धर्मपाल गर्ग, रवि शर्मा, श्याम मास्टर, लक्ष्मी नारायण शर्मा, गणेश पहलवान, ठाकुर फतेह सिंह मुक्की शर्मा, तेजस शर्मा आदि सैकड़ों श्रोतागण उपस्थित रहे। गोवर्धन से तेजस शर्मा की खास रिपोर्ट।